तो आज हम सीखने वाले हैं कैसे करते हैं अपने लैपटॉप या फिर अपने कंप्यूटर के साथ ब्लूटूथ स्पीकर या हेडफोन को कनेक्ट। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपके पास एक ब्लूटूथ डिवाइस होना चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मेरे पास प्रोटोन का यहाँ पे ब्लूटूथ डिवाइस है और ये डिवाइस आपको वर्किंग करना चाहिए, वर्क करना चाहिए और रेडी टू प्ले होना चाहिए कोई भी डिवाइस से कनेक्ट होने के लिए विया ब्लूटूथ। तो यहाँ पे हम जैसे कि देख पा रहे हैं मेरे पास प्रोटोन का है। बाकी आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको अपना कंप्यूटर या फिर आपके लैपटॉप में जाना पड़ेगा सेटिंग्स में, एंड सेटिंग्स में जाने के बाद आपको ब्लूटूथ पे जाना पड़ेगा। तो चलो चलते हैं यहाँ पे अपने सेटिंग्स पे एंड करते हैं अपने ब्लूटूथ को अपने विंडोज़ या अपने पीसी के साथ कनेक्ट। तो सिंपली आपको यहाँ पे अपने सेटिंग्स पे जाना पड़ेगा और चाहे तो आप यहाँ से भी जा सकते हैं। यहाँ पे आपको ब्लूटूथ का ऑप्शन जैसे कि साइड पे देख पा रहे हो, यहाँ पे ब्लूटूथ का ऑप्शन दिख जाएगा। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको कुछ यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे, या फिर आप चाहे तो सिंपली आप अपने सेटिंग्स में भी जा सकते हैं, या फिर आप चाहे तो यहाँ से क्लिक करके निकाल सकते हैं, आपके टास्क बार में हो सकता है। तो वो यहाँ पे सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपके ब्लूटूथ को क्लिक करना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे खुल जाएगा ब्लूटूथ के ऑप्शंस, या फिर आप चाहे तो सर्च बार पे भी जा सकते हैं एंड यहाँ पे भी सर्च कर सकते हैं ब्लूटूथ, या फिर सेटिंग्स पे सर्च कर सकते हैं। एंड सेटिंग कर सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे सेकंड वाले पे जाना है। सेकंड वाले पे जाने के बाद आप जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको इस वाला ऑप्शन कुछ दिख जाएगा। तो इसको आपको सिंपली ओपन कर लेना है। जैसे कि अभी इसको ऑफ किया है तो आपको कुछ ऐसा मिलेगा, इसको सिंपली आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पे जितने भी आपको डिवाइस अवेलेबल होंगे वो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे एंड ये आपका डिवाइस कनेक्ट कर सकते हो आप उसके साथ। तो ऊपर हमारे पहले से कुछ फ़ोन्स एंड कुछ स्पीकर्स जो कि थे पहले से वो सब लगे हुए थे एंड इसीलिए वो उसके साथ वो कनेक्टेड थे एंड अभी लिस्टेड है। तो सबसे सबसे पहले हम यहाँ पे कर लेते हैं ऐड डिवाइस, और ऐड डिवाइस करने के बाद आपको यहाँ पे ब्लूटूथ पे क्लिक करना पड़ेगा। तो ब्लूटूथ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पे आपको ऑप्शंस जितने भी आपके अवेलेबल डिवाइसेस हैं वो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। तो हमारा जो प्री प्रोटॉन का था यहाँ पे हमको यहाँ पे दिख जा रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो कैमरा में ये वाला प्रोटॉन का ब्लूटूथ डिवाइस हमको यहाँ पे अवेलेबल दिख जा रहा है। तो जितने भी आपके अवेलेबल डिवाइसेस होंगे आपको यहाँ पे लिस्ट में दिख जाएगा। एंड मेक श्योर कि आपका जो डिवाइस है वो वहाँ पे एकदम अवेलेबल मतलब वर्किंग कंडीशन में हो। सिंपली आप यहाँ से भी अपना खोल सकते हैं और यहाँ पे ही सेम पेज ही आपका खुलेगा। अब चाहे टास्क बैनर के टास्क बार के ब्लूटूथ डिवाइसेस के उधर भी जाके आप खोलेंगे तो सेम ही डिवाइस आपका मतलब सेम ही पेज आपका यहाँ पे खुलेगा और सेम पेज के बाद आपके सेम स्टेप्स सब जगह लगे यूज़ होंगे। तो वापस ऐड डिवाइस, फिर डिवाइस के लिस्ट ढूंढेंगे। तो यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे अपने आ, हमको यहाँ पे अपना डिवाइस जो भी अवेलेबल होते हैं सभी के लिस्ट मिल जाएंगे। तो प्रोटॉन का जो कि हमारा यहाँ पे ब्लूटूथ डिवाइस है वो यहाँ पे अवेलेबल है, तो हम उसको सिंपली क्लिक कर लेंगे जिससे हम यहाँ पे अपना कनेक्ट हो जाएगा। तो मेक श्योर कि आपका जो भी ब्लूटूथ डिवाइस है वो अभी ऑन कंडीशन में हो और अवेलेबल हो फॉर पेयरिंग विया ब्लूटूथ। तो हम यहाँ पे निकाल लेते हैं अपने ब्लूटूथ को उसके केस से बाहर एंड यहाँ पे वो अवेलेबल हो जाता है कनेक्ट होने के लिए। तो हम इसको कर लेते हैं क्लिक प्रोटॉन टी को और यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं कनेक्टिंग होना शुरू हो चुका है। तो एक बार आपका यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा तो आपको कुछ इस प्रकार से लिखा आएगा कनेक्टेड वॉइस म्यूज़िक। तो यहाँ पे इसका मतलब है कि हमारा अपना जो कि ब्लूटूथ डिवाइस है वो यहाँ पे म्यूज़िक के लिए बिल्कुल कनेक्टेड हो चुका है एंड बिल्कुल वो रेडी टू प्ले हो चुका है। तो इसको हम कर लेते हैं बंद। अब बारी आती है इसको टेस्ट करने की, तो इसको हम कर लेते हैं बंद एंड सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको डन पे क्लिक करना है। एंड जैसे कि आप देख पा रहे हैं नीचे अपना जो कि प्रोटॉन टी वी एस है, टी डब्ल्यू एस है, वो यहाँ पे कनेक्टेड लिखा आ रहा है। तो कुछ इस प्रकार से आपको आपको दिखाएगा एंड उसका कितना बैटरी है वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो कोई भी आप ब्राउज़र खोल सकते हैं या फिर कोई भी आप मीडिया खोल के उसको प्ले कर सकते हैं। एंड आप यहाँ पे नोटिस करेंगे कि जो कि ऑडियो है बहुत ही अच्छे से वर्क कर रही है। तो यहाँ पे हम जैसे देख रहे हैं, यहाँ पे हम यूट्यूब के अंदर चेक कर रहे हैं अपने ऑडियो टेस्ट एंड ऑडियो बिल्कुल वर्किंग है, बहुत ही अच्छे से चल रही है अपने ब्लूटूथ डिवाइस की। तो कुछ इस प्रकार से करते हैं अपने विंडोज़ 11 के अंदर या फिर अपने लैपटॉप के अंदर ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट। तो आई होप आपको वीडियो समझ आ गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।